दोस्तों, विंटर है और विंटर मतलब अच्छा फूड, फ्रूट्स। विंटर के सीज़न में ज़्यादा फ्रेश फ्रूट आपको मिलता है, जिसमें oranges एक होता है। सो आज हमने सोचा क्यों ना oranges के बारे में थोड़ा रिसर्च किया जाए और ये इन्फॉर्मेशन आप तक कन्वे करना भी ज़रूरी है। oranges का ओरिजिन, ट्री के बारे में थोड़ा जानकारी, इसके सिवा oranges का side effect, health benefits, peels का यूज़, सब कुछ इस वीडियो में ऐड करने के लिए कोशिश करेंगे। चैनल पर नहीं है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, लाइक, कमेंट एंड शेयर करना मत भूलिए। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। बहुत तरह की oranges होता है जो डिफरेंट कंट्री से आता है। टेस्ट और साइज़ भी अलग होता है। फाइव से सिक्स मीटर तक orange का ट्री होता है। orange फ्लावर में भी बहुत अच्छा स्मेल होता है। राउंड शेप की इस फ्रूट्स आता है जो कुछ टैंगी होता है तो कुछ बहुत ज़्यादा मीठा। oranges ट्रीज सिक्सटी ईयर्स से ज़्यादा एक ट्री सर्वाइव कर सकता है। मेनली एशिया से ही oranges ओरिजिनेटेड है। साउथ अफ्रीका में भी कुछ तरह की oranges मिलता था। अभी ऑल ओवर वर्ल्ड में कल्टीवेट किया जाता है। oranges से सिर्फ orange जूस ही नहीं, orange पल्प से जेली एंड पील से ऑयल फ्लेवर भी बनता है। विटामिन सी होता है, सो स्किन के लिए बेस्ट है ये फ्रूट। इम्यूनिटी बूस्ट अप करता है, सेल डैमेज रोकता है, सेल को, स्किन को, बॉडी को जर्म से प्रोटेक्ट करता है। Full of nutrition, vitamin, fibre, folic acid, natural sweeten, minerals, ये सब होता है oranges में। और क्या चाहिए इसके सिवा? फुल हेल्थ एंड स्किन के लिए ये affordable and easily available fruit होता है oranges. टेस्टी है, बेनिफिशियल है, इसका मतलब ये नहीं आप पूरा दिन orange जूस या पल्प कंज्यूम करते रहोगे। टू मच कुछ भी अच्छा नहीं होता है। क्रैम्पिंग, डायरिया, ब्लॉटिंग, ये तो कॉमन साइड इफेक्ट होता है टू मच oranges खाने का। एक रिसर्च में देखा गया है जो लोग बहुत ज़्यादा orange जूस कंज्यूम करते हैं डेली, उन लोगों का बोन वीक हो जाता है। ये फ्रूट हाई कैलोरी एडेड है जो वेट गेन कर सकता है अगर आप एक दिन में बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो। अगर आपका बीपी ऑलरेडी लो है तो orange जूस पीने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए। टू ग्लास काफ़ी होता है डेली कंज्यूम करना, वरना बीपी और भी लो हो सकता है।
Orange peels जो हम यूज़ भी नहीं करते हैं, जो जाता है सीधा डस्टबिन में, उसका यूजेस के बारे में आप जानेंगे तो सरप्राइज हो जाएंगे। Garnishing, oil making, peel paste करके फेस पे यूज़ करना, बॉयल करके टी बनाना एज फेस क्लेंजर। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा स्वेट आता है तो उसको निकालने के लिए peels आप यूज़ कर सकते हैं। peels को आप बॉयल करके स्टेन करके स्प्रे भी कर सकते हैं अपने फेस पर। फ्लावर पॉट पर डाल सकते हैं, प्लांट के लिए अच्छा होता है। अगर आपके घर पे इंसेक्ट है तो उसका पाउडर आप स्प्रेड कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे यूजेस होता है peels का। So next time orange peels को फेंकने से पहले सोच लीजिए कुछ काम में आ सकता है या नहीं। गाइस, वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो ऐसे कुछ फ्रूट्स पे ही होगा जो बहुत जल्दी आएगा। Stay healthy and fit.